नागरिक्ता संसोधन बिल को लेकर प्रदेश सरकार के राजमंत्री रविंद्र जाहिसवाल ने बड़ा बयान दिया है जिसमें उन्होंने सबी विपक्षी पाटे के नेता को देश्त्रो ही बताते हुए जेल बेजने की बात कहें दी जांसी पोचे प्रदेश सरकार के राजमंत्री रविंद्र जाहिसवाल ने बत्रकारों से बात करते हुए एक बड़ा बयान दे दिया उन्होंने विपक्ष के नेता राहूल गांदी, प्रियंका गांदी, अखले से आदब और ममता वनर जी को देश्त्रो ही बताते हुए यह कह दिया कि इन सभी को ततकाल जेल भीज देना चाहिए यह चारों नेता देश की अखंडिता और एकता के साथ खिलवाड कर रहे है उन्होंने कहा कि नागरिकता संसोधन कानून लागू होने से राखुल और प्रियंका गांदी को डर सता रहा है कि कहीं मा सोनिया गांदी की इस कानून के तहट नागरिकता न चिन जाए इसके अलावा उन्होंने जेनियू में हुई हिंसा पर आम आधिय पार्टी और कांग्रेस को जम्मेदार ठहरा है प्रियंका को राहुल को अपने मा की नाइंटी एटी थी में मिली नागरिकता का भाई लगता है कि कहीं है सान हो कि मेरी मा का मिन अगता चली जाए हम चले जाए भार वह भाईवीत में बश्मना कर रहा है अखले स्यादों को भी निरासा में है जो साथ इतनी बड़ी पार्टी थी जो पार्टी आज जिरूब चलिया यह तो कुछ तो चाहिए उसको तरने के लिए वहर नदी नदी नमिले गंगा नमिले कुवा में तरने के परास कर रहा है और उसको महौल खराब कर रहा है तो क्या एक संपरदाई के लोगों को लिए विश्यस तोर पर यह हो रहा है कि उनका गोर्ट बेंक हाजिल किया जाए जी नहीं यह नहीं हो रहा है यह पता है हमको कि आज तक कोई तो नहीं बोला कि पाकिस्तान से और वहाँ पर अफगानिस्तान से बंगलादेश से निकाल जान भाई है ममता दीदेगे वोटर बन चुके हैं महांता दीदार थे की चलिए हमारा ओट खतम हो जागा मेरा कम जाए परसंटेज मामता दीव हो हाँ काम कर रही है और यह राश्ट द्रोई के कड़ी मात आए तो क्या मैं आपके चैनलिस कर रहा हूं कि सुनिया गांदी ह चाहे राहूल गांदी हो चाहे अखिलेश दी हो चाहे ममता दी हो यह सारे लोग कर राश्ट द्रोई में हो और समाज द्रोई के माफ ने कर दो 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 द झाल झाल